नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों, इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ, अगर आपके पास motorola edge 20 है, प्रो है या फिर फ्यूजन है, तो यहाँ पे आप screen pinning की setting कैसे कर सकते हैं। screen pinning की setting यानी कि आप किसी भी एप्लीकेशन पे पिन कैसे सेट कर, पिन कैसे लगा सकते हैं ताकि उसी एप्लीकेशन पे आप रन कर सके, किसी और एप्लीकेशन पे बैक ना जा सके। तो इसकी फुल setting आपको मैं बताने वाली हूँ। तो इसके लिए आप चले जाएंगे setting पे। setting पे जाने के बाद यहाँ पे आपको सिक्योरिटी का ऑप्शन देखने को मिलेगा, आप इस पर क्लिक कर लेंगे। इसके बाद एडवांस पे क्लिक करके आप ऐसे स्क्रॉल कर लेंगे। App pin का ऑप्शन देखने को मिलेगा, आप इस पर क्लिक करके इसे ऑन कर लेंगे और ओके कर देंगे। तो यहाँ पे आप इसे भी ऑन कर देंगे अगर आपका पैटर्न लॉक लगा हुआ है तो। पैटर्न लॉक मेरा नहीं लगा हुआ है इसलिए ये ऑन नहीं हो रहा है, वरना आपसे पैटर्न पूछा जाता। तो चलिए मैं लगा देती हूँ। तो आपको इतना लंबा प्रोसेस नहीं करना है, डायरेक्टली आप इसको ऐसे सेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपका ये दोनों चीज़ ऑन हो जाएगा, ठीक है। अब आपको बैक कर देना है। अब यहाँ पे कोई भी आप क्रोम खोलें या कुछ भी खोलें तो यहाँ पे आपको इसको पिन करना है। तो इसके लिए आप यहाँ पे बीच वाला बटन दबा देंगे। अब यहाँ पे टास्क बार में इसको खोल लेंगे। अब यहाँ पे आप इस, जो ये बना हुआ है लोगो, इस पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे इस टाइप से दिख जाएगा। ये जो पिन का ऑप्शन है, पिन पे आप क्लिक करेंगे और गॉट it पे क्लिक कर देंगे तो ये पिन हो जाएगा। अब यहाँ पे अगर आप बाहर जाने की कोशिश करेंगे, मतलब इस एप्लीकेशन से बाहर नहीं जा सकते, बैक बटन आपका काम नहीं करेगा। लेकिन यहाँ पे कुछ और चीज़ आप कर सकते हैं, सर्चिंग वगैरह करनी है तो आप यहाँ पे कर सकते हैं, बैक करना है तो बैक कर सकते हैं, लेकिन आप अपनी एप्लीकेशन से बाहर नहीं जा सकते। इसको App pin बोलते हैं। अब यहाँ पे इसको रिमूव कैसे करना है, तो रिमूव करने के लिए आपको टू फिंगर का यूज़ करना है। एक फिंगर आप बैक बटन पे रखेंगे, एक फिंगर आप यहाँ पे टास्क बार पे रखेंगे। दोनों को आप एक साथ ऐसे टच करेंगे तो ये बैक हो जाएगा। और जो भी आपका स्क्रीन लॉक है आपके फ़ोन का, वो आप एंटर करेंगे। तो आप चाहे आप बैक करो चाहे कुछ भी करो, तो ये आपके तीनों बटन चारों बटन काम करेंगे और आपका नॉर्मली बैक हो जाएगा। तो इस टाइप से आप इसको यूज़ कर सकते हैं। I hope guys ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।